Hello students, how are you? Empirical formula, molecular formula आपने ये अच्छे से पढ़े हैं और इन्हें फाइंड करना भी आप सीख गए हो। लेकिन कई बार बच्चे पूछते हैं सर कोई आसान तरीका है empirical formula बहुत जल्दी हम निकाल लें? क्योंकि होता क्या है, आप एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हो जिसमें टाइम काफ़ी लिमिटेड है और आपको बहुत सारा रफ वर्क स्पेस भी नहीं मिलता। तो जो empirical formula डिटरमाइन करने का बुक वाला मेथड है, that is the conventional method, वो कई बार टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। उसमें एक टेबल बनानी पड़ती है, उसमें कॉलम्स बनते हैं, फिर उस टेबल से हम डेटा रिलीज़ करते हैं, उसके रेशो से तब जाके हमें empirical formula मिलता है। तो स्टूडेंट पूछते हैं सर इजी मेथड बताओ। तो बहुत इजी मेथड हमने स्टूडेंट के साथ डिस्कशन करके बनाया कि क्यों ना हम फॉर्मूला पहले ही मान लें और फिर उसे डिटरमाइन कर लें एक्स वाई जो नंबर्स उसमें एज्यूम करे हैं। यानी फॉर्मूला बाद में निकले इससे आसान है फॉर्मूला पहले माना जाए, क्योंकि मैथ्स है, साइंस है, लॉजिक है, हम जैसा चाहे इनोवेशन कर सकते हैं। So we have created a smart method, we have called this a smart method to get empirical formula, क्योंकि ये चीज़ शॉर्ट तरीके से आपको अच्छे आंसर तक पहुंचाएगी और इसमें कोई भी हमने लॉजिक की कमी नहीं की है। It's very very well defined. So let's see empirical formula क्या होता है। पहले आप थोड़ा सा रिवाइज कीजिए। किसी भी कंपाउंड का केमिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर्मूले से किया जाता है। फॉर्मूले में एलिमेंट्स के सिंबल्स होते हैं और कुछ नंबर होते हैं जो ये बताते हैं कि उनके आपस में जुड़ने का रेशियो क्या है। अगर वो रेशियो सबसे सिंपल है तो वो बन जाता है empirical formula, जैसे कि सी ओ टू, जैसे कि एच टू ओ, जैसे कि N H three, like this. और हम जानते हैं empirical formula निकालने के दो मेथड जो हम आज डिस्कस करेंगे। एक तो हमारा पुराना मेथड है टैबुलर मेथड। जब भी आपको कोई प्रोजेक्ट फाइल बनानी है, उसमें empirical formula आए, या आपको कोई असाइनमेंट सबमिट करना है, कोई क्वेश्चन है सब्जेक्टिव, तो आप तो ये करो, क्योंकि इसमें आपको खूब टाइम और प्रेजेंटेशन मिलता है। But when you are in a competitive examination, you have limited time, छोटा सा रफ वर्क स्पेस है, तब आप ये ट्राई करना। तो पहले इसकी फिलॉसफी समझिए। दोनों में काम एक ही हो रहा है, फॉर्मूले तक पहुंच रहे हैं। बस यहाँ क्या हो रहा है, पहले एलिमेंट्स, सबसे पहले इसमें टेबल बनाई जाती है। पहले कॉलम में उन एलिमेंट्स को लिखा जाता है जो फॉर्मूले में शामिल हैं, तो ए और बी मान लीजिए। उसके बाद क्वेश्चन में जो डेटा हमें दिया है percentage by mass. See chemistry में मासेस की स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो वो किसी भी कंपाउंड को जब कोई केमिस्ट या साइंटिस्ट स्टडी करता है तो वो ये पता लगा लेता है कि उस कंपाउंड में क्वांटिटेटिवली कितना एलिमेंट मौजूद है। इसे परसेंट में एक्सप्रेस किया जाता है, so that becomes percentage by mass. तो हम सेकंड कॉलम में उन एलिमेंट के सामने उनके परसेंटेज वजन रख देंगे। अब हम उन परसेंटेज मासेस को मासेस ट्रीट करके उनके मोल्स निकालेंगे, तो ए के एटॉमिक मास से एन ए मिल जाएगा और बी के एटॉमिक मास से एन बी मिल जाएगा। अब ये जो एन ए और एन बी होंगे, ज़रूरी नहीं है ये बहुत सुंदर संख्याएं हों, ये फ्रैक्शनल, डेसिमल, अजीब से वैल्यूज़ हो सकते हैं। फिर हमने इसको सिंप्लीफाई करना सीखना होता है कि इस वैल्यू से आप फिर आप रेशियो तक पहुंचते हो और उस रेशियो में सबसे सिंपल रेशियो को आप फॉर्मूले की तरह ट्रीट कर लेते हो और इस तरह की मेहनत से आपका empirical formula आपको मिलता है।
राइट। दूसरा तरीका देखिए, अगर हमें क्वेश्चन ने परसेंटेज डेटा दिया है तो उसने हमें एक तरीका दिया है कि एक्सपेरिमेंटली उस कंपाउंड में क्या रेशियो पता लगाया गया, राइट। और हम ये जानते हैं लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन, जो कहता है कि किसी भी कंपाउंड के अंदर एलिमेंट्स का जो परसेंटेज या प्रोपोर्शन या रेशियो है वो कभी चेंज नहीं होने वाला। यानी इसी बात को अब हम यूज़ करने वाले हैं। तो we will assume the formula in the beginning. हम ए और बी का एक फॉर्मूला मान लेंगे, ए एक्स बी वाई। अब जरा ध्यान से देखो, ये एक empirical formula मुझे दिख रहा है, इसमें ए एटम कितनी बार है, एक्स बार। तो अगर ए का मास एम ए हुआ तो इस पूरे फॉर्मूले में टोटल मास ऑफ ए कितना होगा, M A into X. I repeat, इस फॉर्मूले में एटम्स ए कितनी बार है, एक्स बार है, and each A has atomic mass M A. So what is the total mass due to A is M A times X. तो वो न्यूमरेटर में लिख दिया। उसी तरह से बी के लिए देखिए, atom B present in the formula how many times, Y times. तो mass due to B in the formula is M B into Y. अब देखो, ये एक रेशियो हुआ फ्रॉम the formula और ये एक रेशियो हुआ फ्रॉम the data. यानी मैं दो रेशियो की बात कर रहा हूं, एक ऑब्टेन्ड फ्रॉम फॉर्मूला, दूसरा obtained from experiments. And law of definite proportion कहेगा ये दोनों तो सेम होंगे, क्योंकि कंपाउंड को आप कैसे भी स्टडी करो, एक्सपेरिमेंटली करो, थियोरेटिकल हो, कैसे भी उसको सोर्स लेके आओ, कैसे भी प्रिपेयर करो, उसमें कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होने वाला। तो हमारे सामने एक मैथमेटिकल रिलेशन आ जाएगा जिसमें हम सिंप्लीफिकेशन करके झट से एक्स वाई की वैल्यू निकाल लेंगे और अपने इंट्यूशन से एक्स वाई की इंटीग्रल वैल्यू, सबसे कम वाली इंटीग्रल वैल्यू सोच लेंगे। अब इसका पूरा डिस्प्ले देखिए। तो आइए बहुत फेवरेट क्वेश्चन लेते हैं। शुरुआत में सबसे पहला सवाल बच्चों को हाइड्रोकार्बन का ही कराया जाता है। तो सवाल पूछ रहा है get the empirical formula of a hydrocarbon जिसके अंदर 70% मास कार्बन की वजह से है। तो हाइड्रोजन का हमें सोच लिया कि हाइड्रोजन का 25 हो जाएगा। यानी अगर हम कंपाउंड को 100 लेते हैं तो उसमें 75 वाला पार्ट कार्बन के लिए जाएगा और 25 वाला हाइड्रोजन के लिए। इसलिए कई बार इसको परसेंटेज बाय मास के अलावा परसेंटेज पार्ट्स बाय मास भी कह सकते हैं। ओनली पार्ट्स बाय मास, यानी पार्ट्स यानी मास का कुछ हिस्सा। कई बार इसको यूनिट में भी कहा जा सकता है कि 100 ग्राम कंपाउंड में 75 ग्राम कार्बन है, लाइक this. हमें तो रेशियो से मतलब है। तो पहले देखिए अपना पुराना प्राचीन वाला फॉर्मूला, टेबल बना दी हमने। कार्बन का एटॉमिक मास 12 होता है जी और हाइड्रोजन का होता है जी 1, और ये रहे इसके परसेंटेज जो क्वेश्चन में दिए गए थे, तो वो मैंने यहाँ लिख दिए। ठीक, अब आप एटॉमिक मास से डिवाइड करने वाले हैं, तो 75 को आप 12 से डिवाइड करेंगे तो you will get 6.25।
And if you divide 25 by 1 you will get 25। अब इनमें सिंप्लीफाई कर दो तो जो कम वाला वैल्यू है उसको 1 बना दो, तो बाकी वैल्यू इंटीजर बन रही है। देखो वन इज टू फोर, और यहाँ से आपको मीथेन सी एच फोर का empirical formula मिल गया। तो ये एक हमारा सिंपलेस्ट फॉर्मूला मिल गया इस हाइड्रोकार्बन के लिए। अब देखिए Smart Method कैसे किया। मान लेते हैं फॉर्मूला है C X H Y, X Y आते ही आंसर आ जाएगा। अब देखिए मासेस, कार्बन इसमें कितनी बार है, एक्स बार, तो कार्बन का हिस्सा ट्वेल्व एक्स, हाइड्रोजन कितनी बार है, वाई टाइम्स, तो हाइड्रोजन का मास वन इंटू वाई। और रेशियो देखिए, ratio in the formula is twelve x upon Y, ratio in the observation is seventy five by twenty five. Cancel out करके थ्री ले लो। अब आप थ्री को उधर भेज दो, you will get y equal to four x. तो आपको दोनों वेरिएबल में रिलेशन मिल गया। तो एक काम करना बच्चों, इसको उठा के अपने empirical formula में रख देना। तो सी एक्स एच वाई की जगह फोर एक्स। अब आप यहाँ से एक्स को कॉमन ले लो, ये देखिए, तो जो अंदर रह गया वो रह गया empirical formula, और बाहर जो एक्स है वो हमें हेल्प करेगा मॉलिक्यूलर फार्मूला डिटरमाइन करने में, जो हम क्वेश्चंस में करेंगे, राइट। मज़ा आया इसमें। तो टेबल मेथड आपको अच्छे से आता है, उसकी प्रैक्टिस जारी रखिए। Smart Method में क्या कीजिए, एलिमेंट्स का फॉर्मूला पहले मान लीजिए, उसके फॉर्मूले के मासेस तक पहुंच जाइए, उस रेशियो को दिए हुए रेशियो, क्वेश्चन में जो रेशियो दिया उसके बराबर रख दीजिए, उसका सिंपलेस्ट इंटीजर कैंसिलेशन करके फाइंड कर लीजिए, and you will get the empirical relation. अब आइए एक तीन एलिमेंट का सवाल करते हैं, इसमें दो नहीं तीन एलिमेंट भी कर सकते हो। तो चलो प्रैक्टिस करो एक मिनट, फिर हम सॉल्व करेंगे। Get the empirical formula of a compound जिसमें तीन एलिमेंट्स हैं, कार्बन है 40% बाय मास, हाइड्रोजन है 6.67% बाय मास और ऑक्सीजन है 53.33% बाय मास। आप देख सकते हैं ये दोनों ऐड हो जाएंगे 60 और ये 40, टोटल 100 हो जाएगा, यानी these three are the elements present. अब इसको ट्राई कीजिए एक minute, you can pause this and try this, then we will have the hint. अब हिंट की शुरुआत करता हूँ। 6.67 को आप बहुत ही सिंपली सोच सकते हो, it is 20 divide by 3। आप इतनी मैथ्स अगर जानते हो, मैथ्स में मज़ा आता है तो देख सकते हो। और 53.33 को आप देख सकते हैं, this is 160 divide by 3। तो ये बहुत काम आने वाला है। तो मान लीजिए ये फॉर्मूला है C X H Y O Z. अब देखना इसमें कार्बन का मास कितना है, this is twelve x जो 40 के बराबर होगा। हाइड्रोजन का मास कितना है, वाई, जो 20 डिवाइड बाय 3 होगा। और ऑक्सीजन का हिस्सा देखो बच्चों, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 होता है, so this is sixteen Z, so this is 160 divide by 3। यानी अब आप एक काम कीजिए, इसको 12 से डिवाइड कर दीजिए तो आपको x मिल जाने वाला है, so this is 10 by 3।
Y तो आपको मिल ही गया ट्वेंटी बाई थ्री, और z कितना मिला बच्चों, सिक्सटीन से कैंसिल होने के बाद टेन बाई थ्री। अब आप देखो ये कितना सुंदर पैटर्न है। अगर मैं टेन बाई थ्री से हटा दूं, यानी मैं थ्री से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं और टेन से भी कर दूं वन अपॉइंट टेन करके, तो आपको देखना क्या मिलेगा, x आपको वन मिल रहा है, y आपको टू मिल रहा है और z आपको वन मिल रहा है। और आप ये सारा डेटा यहाँ रख दो, तो कितना सुंदर आंसर है। देखो बच्चों, this is C one H two O one, तो this is our carbohydrate, so this is our empirical formula. कितना अमेजिंग है, दो हो एलिमेंट, तीन हो, चार हो, आप हमेशा ये ट्राई कर सकते हो। अब मेरा सजेशन सुनिए, आपने जितने भी सवाल टेबल मेथड से किए हैं या जो भी सॉल्व एग्जाम्पल किताबों में है उनमें से ये मेथड आपको रेयरली मिलेगा। अब आप उन क्वेश्चंस में ये मेथड अप्लाई करके इसको कंफर्म कर लो और अपने लिए ब्यूटीफुल क्वेश्चन तैयार कर सकते हो। So happy learning, thank you.